दोस्तों आपने साल 2008 में आई फिल्म गजनी तो देखी ही होगी जिसकी एक अलग स्टोरी और कॉंसेट ने दर्शकों को दिवाना बना दिया था और इसी में एक किरदार था कल्टना का जिसे अभिनेत्री आसिन निभाती नजर आई थी और अपनी एक्टिंग के साथ साथ अ आपको अभिनेत्री असिन की डॉलर शौरत और करियर खत्म होने तक के सफर के बारे में बताने वाले हैं अगर जानना चाते हैं आप भी तो जुड़े रहे हमाएं साथ वीडियो के अंच तक पर उससे पहले आप हमारी वीडियो को लाइक करना ना भूलें बॉलिवुड और तमिल इंडरस्टी में काम करके पूरे देश में मशूर होने वाली अभिनेत्री आज किसी पहचान की महताज नहीं है और यही वज़ा है कि असिन इंडरस्टी के सबसे महंगी अभिनेत्रियों में से एक हैं जो की 27 करोड रुपे से भी जादा संपत्ति क मालकिन है जिनका मुंबई के अंधेरी में एक बहुत बड़ा घर है जिसमें करीब 5 कमरे शांदार लिविंग रूम बालकनी किचिन और सर्विंट के लिए भी एक रूम है जिसकी वजह से इनका पूरा घर करीब 5 करोड रुपे की कीमत रखता है बतादे इनका ये घर उनी परसनालिटी को मेंटेन करने के लिए काफी महगे महगे डिजाइनर कपड़े पहनती हैं जिनके कपड़ों में पराड़ा, बरबरी और रॉल्फ लॉरेंज जैसे ब्रैंड्स होते हैं तो वहीं अपने कपड़ों के साथ ही अपनी हील्स और शूस पर भी 40-50,000 रुप भी कैड़ी करती हैं घर के साथ हर किसी की तरह असिन की भी ड्रीम कार्स रही हैं जिनमें असिन के पास सबसे एक्सपेंसिब कार रेंज रूवर वाग S.W.E. है जिसकी कीमत करीब धाई करोड रुपे है इसके साथ ही इनके पास मर्सरीज ब्यम डबल्यू M.L.350 भी है जिस 15 साल की उम्र में तमिल और तैलुकू फिल्मों से अपने एक्टिंग करियर की शुरुआत की और पढ़ाई पूरी करने के बाद असिन चेननाई से मुंबई आ गई और असिन ने साल 2008 में आई फिल्म गजनी में कलपना का किरदार निभाकर बॉलिवूड में फर्स डेब्य जिसके बाद साल 2011 में उन्होंने सलमान खान के साथ रेड़ी, साल 2012 में अक्षे के साथ खिलाडी सासोश्यासी और हाउसपूल टू जैसी फिल्में की जिसके बाद उन्होंने बॉल बच्चन और All is Well जैसी फिल्में भी की लेकिन धीरे धीरे ये फिल्मों से दूर हो गई साल 2017 के बाद असिन का फिल्मों में दिखना ही बंद हो गया लेकिन गई तो गई कहां दरशल असिन ने साल 2016 में मशुहूर मोबाइल कमपनी माइक्रोमैक्स के मालिक राहुल शर्मा से शादी कर ली थी और फिल्मी दुनिया को हमेशा के लिए टाटा वाई वाई कह दिया था वो दिल्ली में ही बस गई और साल 2017 में उन्होंने एक बेटी को जन दिया इस तरह से इनका एक्टिंग करियर पूरी तरह से खत्म हो गया तो दोस्तों आप असिन की इस लगजरी लाइफ और करियर खत्म होने तक के सफर के बारे में जानकर क्या कहना चाहेंगे आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं साथ ही बॉलिवुड से जुड़िया ऐसी तमाम खबरों को जानने के लिए हमाई चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले